हलो दोस्तों आज हम बात करेंगे वीवो के टॉप पाइंग मॉबाइल्स की जो आने वाले हैं 2020 में और हम देखेंगे इन मॉबाइल्स की प्राइज इसकी लाउंच ट्रेट इसकी फूल स्पिकेशन तो दोस्तों इस वीडियो को लास तक देखेंगे पूरी मॉबाइल बेस्ट है तो मैं हूँ असी और आप देख रहे हैं Amazon शॉप नमर्बाइब बात करेंगे इसकी इसकी प्राइजन की तुसमें डाट का V9 Pi है 6Gb की रैम है पॉस एसमें Snapdragon 855 है डिस्प्ले इसमें 6.88 इंच का Full HD डिस्प्लेइ है स्क्रेन इसका Super AMOLED है और Fingerprint इसका नर इसमें आन स्क्रेन है बाट करें क्यामरा की तो इसमें Triple Rear Camera है 12+, 8+, 2Mpx का और Front Camera इसमें 16Mpx का इस टोरेज इसमें 64GB का इंटरेनल इस टोरेज रहेगा, वट इस्टी कार्ड का सपोर्ट आपको इसमें नहीं मिलेगा बैटरीस में 4500 की रहेगी और फास चार्जिग का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो उसके एकस्पेक्टेट प्राइस है 20,000 रुपे वो सकता है मूभाल एंडिया में 20,000 के अंदर आ जाए देखते हैं वीवो इस मोबाल को नहीं है किस प्राइस पहले क्याता है प्रोसेसर इसमें Snapdragon 855 Plus है डिस्प्लेश में 6.5 इंच का Full HD डिस्प्लेश है इसक्रेन इसका Super Emolade है और Fingerprint इसकानर इसमें On Screen है बात करें क्यामरा की तो इसमें 4 Rear क्यामरा है 64 Plus, 16 Plus, 8 Plus, 2 Megapixel का और Front Camera इसमें 32 Megapixel का इस्टोरेज इसमें 128 GB का इंटर्नाल इस्टोरेज रहेगा बट इस्टी कार्ट का सपोर्ट आपको इसमें नहीं मिलेगा बैटरीस में 4200 की रहेगी और Fast Charging का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके Price की तो इसके Expected Price है 35,000 रुपे हो सकता है मुबाइल इंडिया में 35,000 के अंदर आ जाए देखते हैं वीवो इस मुबाइल को इंडिया में किस Price पे लेकाता है अब बात करें इसके Lost Date की तो इसके Expected Lost Date है 28 जनवरी 2020 उमीद है मुबाइल जब तक इंडिया में आ जाए बात करें इसके स्पिकेशन की तो इसमें डाट का V9 Pi है 8GB की RAM है प्रोसेसर इसमें Snapdragon का 730G है इसमें 6.5 इंच का Full HD डिस्प्ले है इसक्रेन इसका Emoled है और Fingerprint इसकानर इसमें On Screen है बात करें क्यामरा की तो इसमें 4 रियर क्यामरा है 24 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 मेगा पिक्सल का और Dual Front Cameras में 32 प्लस 8 मेगा पिक्सल का Storage इसमें 68GB का internal storage रहेगा बट इस्टी कार्ट का सपोर्ट आपको इसमें नहीं मिलेगा बैटरीस में 4500 की रहेगी और Fast Charging का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके price की तो उसकी expected price ये 26,000 रुपे हो सकता है mobile इंडिया में 26,000 के अंदर आ जाए देखते हैं वीव इस mobile को इंडिया में किस price पिलेकाता है अब बात करें इसके launch date की तो उसकी expected launch date है 22 जन्वरी 2020 उमीद है mobile जब तक इंडिया में आ जाए बात करें इसके application की तो उसमें डाट का V9 Pi है 8GB की RAM है प्रोसेसर इसमें Snapdragon 855 है डिस्प्ले इसमें 6.89 इच का Full HD डिस्प्ले है इसक्रीन इसका AMOLED है और fingerprint scanner इसमें on screen है बात करें camera की तो उसमें 4 rear camera है 60+, 13+, 13+, 12MP का और front camera इसमें 32MP का इस्टोरेज इसमें 682GB का internal storage रहेगा बट इसD card का support आपको इसमें नहीं मिलेगा बैट्रीस में 4500 की रहेगी और fast charging का support आपको इसमें मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके price की तो इसके expected price है 35,000 रुपे हो सकता है mobile इंडिया में 35,000 के अंदर आ जाए देखते हैं वीवो इस mobile को इंडिया में किस price पिले क्याता है अब बात करें इसके loss rate की तो इसके expected loss rate है 31 जन्वरी 2020 मीद है mobile जब तक इंडिया में आ जाए नबर कोई प्याता है वीवो V19 बात करें इसकी application की तो इसमें अंडर का V9Pi है आपको इसमें नहीं मिलेगा बैटरीस में 4200 की रहेगी और वास्चार्जिंग का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो इसकी expected price है 24,000 रुपे हो सकता है mobile इंडिया में 24,000 के अंदर आ जाए देखते हैं वीवो इस mobile को इंडिया में किस प्राइस पी लेकाता है अब बात करें इसके लांच डेट की तो इसकी expected लांच डेट है 25 जनवरी 2020 उम्मीद है mobile जब तक अंडिया में आ जाए तो नोस्तों यह थे वीवो के टाफ वाइब कमिंग mobile जुमीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीज़े शेर कीज़े और सबस्क्राइब कीज़े और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें नीचे कमेंट जरूर करें ठैंक का राइकूर के ठाइब का Вас i रहां ठाहते हुआ तायव रवाशे को हैं अलेंट के लोकीये और सोर आपको दिए्टी